राज कपूर से जुड़े इतने किस्से हैं कि बताए जाएँ तो कई दिन लग जाएँ। चाहे वो उनकी लव लाइफ हो या फिर काम से जुड़ी कहानियाँ, शोमैन ने अगली कई पीढ़ियों के लिए मिसाल कायम की है। एक किस्सा स्वर कोकिला लता मंगेशकर से भी जुड़ा है। जब राज कपूर अपनी फिल्म में उनके गाना गवाना चाहते थे, लेकिन उन्होंने उन्हें ये कहकर इनकार कर दिया था कि वो वल्गर गाने नहीं गाएँगी। अपने एक पुराने इंटरव्यू में लता मंगेशकर ने बताया था कि अगर किसी गाने के बोल वल्गर होते थे तो वह उनमें बदलाव करवा देती थी। धीरे धीरे जब ये बात म्यूजिक डायरेक्टर्स को पता चली तो उनके पास गाने आने कम हो गए। एक बार राज कपूर ने भी उन्हें गाने के लिए अप्रोच किया था और उन्होंने मना कर दिया था। जब राज कपूर ने वजह पूछी तो उन्होंने कहा कि उन्हें कोई वल्गर गाना नहीं गाना। लता मंगेशकर ने बताया था कि उन्हें मुझे बुढ़ा मिल गया गाने का ऑफर मिला और उन्होंने मना कर दिया। उन्हें इसके बोल पसंद नहीं आए थे, लेकिन राज कपूर ने कहा था कि इस गाने में केवल मजाक हो रहा है और एक्ट्रेस अपने पति को चिढ़ा रही है। उन्होंने कहा था, मैं इस गाने को ऐसे बनाऊंगा कि जिसमें ऐसा नहीं लगेगा कि ये वल्गर है। इसी शर्त पर मैंने वो गाना गाया, पर वो पिक्चर मैंने नहीं देखी इस गाने की वजह से। लता मंगेशकर ने बताया था कि इस चीज़ को लेकर म्यूजिक डायरेक्टर से उनके बहुत झगड़े होते थे, उन्हें लोग झगड़ालू तक कहने लगे थे। उन्होंने कहा था, ऐसे झगड़े नहीं होते थे, पर कोई न कोई मैं ऐसी बात कह जाती थी। मुझे गुस्सा बहुत आता था तब, अब नहीं आता। अपनी गायकी को लेकर लता मंगेशकर ने कहा था, शुरुआत में मेरे सामने सिर्फ एक बात थी, परिवार। मेरे पिता की डेथ के बाद मैंने छह साल काम किया, मुझे कुछ नहीं मिला। मैं गाती रही, फिल्मों में भी काम किया। तब प्ले बैक सिंगर की ऐसे हैसियत भी नहीं होती। मैं छोटी भी थी, लेकिन फिर भी मेरे सामने सिर्फ एक चीज़ थी कि मुझे मेरा घर संभालना है। फिर बाद में जाकर मुझे लगने लगा कि जब अच्छे गाने मिल सकते हैं तो क्यों चीप गाना गाएं। मैंने लावनी शांताराम जी की फिल्म में गाई थी। एक दो लावनी मैंने एक दो और फिल्मों में गाई थी, पर बाद में कभी लावनी नहीं गाई।